यूपी के रोयलकंड इलाके में गौबंसी पस्गों के बद और गौत असकरी की घटनाओं पर अंकुस लगाने को पुलिस चारो और गौत असकरों की घेराबंदी में जोटी नजरा रही है। जबकि उसके साथी अतीक और आजम लगडा की तलात में ताब अरतोर दविसे जारी हैं। पूरे जिले में गौत तसकरों की धरपकड में कई पुलिस कर्मी घायल भी हो चुके हैं। पूरे जिले में ब्यापक धरपकड अवियान चलाकर सवासों से ज़्यादा गौत तसकरों को जेल भेजा गया है। अलगला गौत तसकर गैंग चलाने वाले मोसिन, रासिद, दानेस और जाविद के बाद अब फर्मानों और फईया को भी पुलिस ने सलाकों के पीजे पहुचा दिया है। सूत्रों का कहना है कि गायों की तसकरी करने वाले अपरादियों को कुछ सपेद पोसों का सनचण भी होने की चर्चा है जो परदे के पीछे रहकर अपरादियों की हर तरह से मदद करते हैं और उन्हें कानूनी साहता उपलब्द कराते हैं। बहेडी, सेरगड और सीजगड एलाके को तसकरी को लेकर ज्यादा बदनाम हैं जहां हाल के दुनों में गौबद और तसकरी की घटनाय लगातार सामने आई हैं। SSP अखलेश चौरत या पूरे जिले में ऑपरेशन तसकर चलवा रहे हैं ताके संगठित होकर गौबंसी पचुओं की तसकरी और उनके साथ करूरता करने वाले अपरादी गिरोहों की कमर तोड़ी जा सके। इस सुचना पर थानवरुभरी वहां मौकबे गए तो गौदसकरों ने कुड़िसपर्टी कर भायर किया। जवाबी कारवाही में एक साथिर गौदसकर गायर हुआ है जिसके बाहर में गोड़ी लगी है। साथिर गौदसकर का नाम पर्मान उफ अहिया है जो मौलार टांड़ा थाना बढ़ड़ी का ही रणने वाला है। और इसके खिलाब लगवक एक गरजन मुकदमे गौकसी और पशुचूड़ी के थाना बढ़ड़ी को तंदिक रहे हैं। इसके दो साथी अंधेरे का फाज़ा उना कर भाग गए हैं। इंकी तलास जारी है। गायर अभूद को उचार के लिए अस्पिताल मुक्ती कराया गया है। तका आवसे करवाई संबधित कराया है।